विदेशी स्रोत की बात करते हैं तो संविधान सभा ने इस संविधान का निर्माण किया। ये भारत का संविधान है और निर्माण किया है संविधान सभा ने। और जब निर्माण हुआ था इस संविधान का तो दुनिया के 60 देशों के संविधानों को पढ़ा था। 60 देश। आपको तो केवल एक ही संविधान पढ़ना है और आप ये देखो संविधान निर्माताओं ने कितनी मेहनत की है और इतने सारे संविधान पढ़े और उसका निष्कर्ष सार भी निकाल लिया और जो हमारे काम की चीजें थी उनको उठाकर अपने संविधान के अंदर शामिल कर ली। उन्हीं को तो हम कहते हैं विदेशी स्रोत, दूसरे देशों से ली गई चीजें। अब यहां पर एक चीज आती है कि भारत के संविधान पर सर्वाधिक प्रभाव किसका है। सर्वाधिक प्रभाव का मतलब है कि जिसने सबसे ज्यादा प्रभावित हमारे संविधान को किया है, और उसमें एक कानून का नाम आता है एक्ट 1935, अधिनियम 1935। ये अधिनियम 1935 अपने आप में एक बहुत ही विस्तृत कानूनी दस्तावेज था, अंग्रेजों के द्वारा भारत में लागू किया गया। एक प्रकार का संविधान था ये जो अंग्रेजों ने भारत में लागू किया था, जिसमें उत्तरदायी शासन को स्थापित किया गया। अब इसमें कुछ कमियां थी, इसलिए हमने इसका विरोध किया और बाद में कहा कि हम संविधान अपना खुद का ही बनाएंगे और खुद के लोग ही, भारत के लोग ही बनाएंगे। तो फिर इसमें जो अच्छी चीजें थी वो अपने संविधान में शामिल कर ली। और अच्छी चीजों की संख्या की बात करें तो 70%, तो 70% जो है 1935 अधिनियम से लिया हुआ है भारत के संविधान में। इसलिए जब ये क्वेश्चन आए एग्जाम में कि भारत के संविधान पर सर्वाधिक प्रभाव, तो आप कहेंगे अधिनियम 1935, सिंपल एकदम। उसके अलावा हमने दूसरे देशों से कुछ चीजें ली है। अब कौन से देश से हमने क्या लिया है उसकी हम बात करते हैं। विदेशी स्रोत। अब किन किन देशों से हमने कौन कौन सी चीजें ली है, उसमें सबसे पहला नाम आता है संयुक्त राज्य अमेरिका का। संयुक्त राज्य अमेरिका आप कह सकते हो, आप इसको यूएसए कह सकते हो, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। अब अमेरिका से हमने कौन सी चीजें ली है, कौन से तत्व संविधान में लिए हैं, उनकी हम एक एक करके बात करते हैं। तो सबसे पहले तो हमने लिया है यहां से मूल अधिकार। जब हम मूल अधिकार देखते हैं तो ये अमेरिकी संविधान से प्रेरित है। उसके बाद में हमने अमेरिका से जो प्राप्त किए हैं वो है राष्ट्रपति का महाभियोग। महाभियोग का मतलब होता है एक बहुत बड़ा आरोप। जब राष्ट्रपति को पद से हटाते हैं तो यह आरोप लगाया जाता है, जिसे महाभियोग कहते हैं। हम ऐसा भी कह सकते हैं कि राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया अमेरिका से ली हुई है। उसके बाद में हमने अमेरिका से लिए हैं वित्तीय आपातकाल। वित्तीय आपातकाल, फाइनेंशियल इमरजेंसी। जब देश में धन की कमी हो जाए तो एक आपातकाल लगाया जाता है जिसका नाम है वित्तीय आपातकाल। आपको पता होगा कि भारत के संविधान में अनुच्छेद 360 वित्तीय आपातकाल की बात करता है। वो कहता है कि अगर देश की आर्थिक स्थिति बहुत ज्यादा खराब हो जाए, अर्थव्यवस्था इतनी परेशान हो जाए कि आपके पास पैसा बचे ही नहीं, उस कंडीशन में आप वित्तीय आपातकाल की घोषणा करें, बजट को कंट्रोल करें, खर्चों को रोकें और देश को बचाएँ। अगर किसी देश पर आर्थिक संकट बहुत ज्यादा गहरा जाए तो उसकी एकता और अखंडता खतरे में पड़ सकती है। आप देख रहे हो कि हमारे पड़ोस में एक देश है जिसका नाम है अफगानिस्तान। आर्थिक संकट के कारण वहां एक आतंकवादी संगठन देश के ऊपर कब्जा कर लिया। उसके पीछे एक ही कारण था कि वहां की जो सेना है उनको टाइम पर सैलरी नहीं मिली और सैनिक घर जाकर बैठ गए। और सैनिक अगर घर जाकर बैठ गए तो देश की शक्ति खत्म है। हमारे देश में भी तो हो सकता है, अगर सेना घर जाकर बैठ जाए तो शक्ति खत्म है। इसलिए इस आपातकाल को लगाना जरूरी है। <clears throat> उद्देशिका, उद्देशिका जिसको हम कहते हैं प्रस्तावना, ये प्रस्तावना भी हमने कहां से ली है? अमेरिका से ली है। स्वतंत्र न्यायपालिका, भारत की न्यायपालिका एकदम स्वतंत्र है कार्यपालिका से। कार्यपालिका का यानी कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रियों का कोई हस्तक्षेप नहीं हो सकता, ये उसकी स्वतंत्रता है। ये स्वतंत्रता हमने अमेरिका से ली है। <clears throat> उसके बाद में यहां पर आता है उपराष्ट्रपति का पद। भारत के उपराष्ट्रपति कौन है अभी? जगदीप धनखड़। देश के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो ये जो पद है हमने अमेरिकी संविधान से लिए। भारत का उपराष्ट्रपति क्या काम करता है आपको पता है?
भारत के उपराष्ट्रपति का कोई काम है ही नहीं संविधान में। संविधान में प्रत्येक पदाधिकारी के लिए कार्य लिखा हुआ है, लेकिन उपराष्ट्रपति के लिए कुछ भी नहीं लिखा है। और ये एकमात्र ऐसा पद है जिसका वेतन ज़ीरो है और काम भी ज़ीरो है, कोई काम नहीं है। जब तक राष्ट्रपति पद पर बैठा है तब तक इसका कोई काम नहीं है। इसलिए संविधान का अनुच्छेद चौसठ कहता है कि राज्यसभा की अध्यक्षता करेगा। राज्यसभा का चेयरमैन होता है भारत का उपराष्ट्रपति, और उसी कार्य के लिए उसको वेतन मिलता है चार लाख रुपए महीने का। और जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की जगह आता है तो उसको कार्यवाहक राष्ट्रपति बोलते हैं, एक्टिंग प्रेसिडेंट। उस कंडीशन में उसकी सैलरी राष्ट्रपति वाली होगी पाँच लाख रुपए महीने की। तो ये एक ऐसा पद है जिस पद का खुद का कोई काम नहीं है, और खुद का काम नहीं होने के कारण खुद का वेतन भी नहीं है। वेतन वो किसी दूसरे पद का लेता है, काम भी वो दूसरे पद का करता है। तो ऐसा है उपराष्ट्रपति। उसके बाद में हमने एक चीज ली अमेरिका से, वो है न्यायिक पुनरावलोकन, जुडिशियल रिव्यू। पुनरावलोकन का मतलब होता है दोबारा जाँच करना, पुनः अवलोकन करना। न्यायिक का मतलब न्यायपालिका द्वारा। हमारे देश में विधायिका कानून बनाती है और न्यायपालिका उनकी जाँच करती है, और जाँच में अगर कोई कानून गलत है तो उसको रिजेक्ट भी किया जा सकता है, उसे हम कहते हैं न्यायिक पुनरावलोकन। ये हमने अमेरिका से लिया है। उसके बाद में हम बात करते हैं ब्रिटेन की। ब्रिटेन जो है इसको आप इंग्लैंड भी कह सकते हो और इसको आप यूके कह सकते हो, यूनाइटेड किंगडम। अब ब्रिटेन से हमने सबसे पहली जो चीज ली है, सबसे इंपॉर्टेंट, उसका नाम है विधि का शासन। विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ। विधि का शासन का मतलब होता है कि देश में व्यवस्था कानून के अनुसार चलेगी, व्यक्ति के अनुसार नहीं। व्यक्ति क्या सोचता है वैसे शासन नहीं चलेगा, कानून क्या कहता है वैसे शासन चलेगा, उसे कहते हैं विधि का शासन। आज आप यहाँ बैठे हैं ना, विधि के कारण तो बैठे हैं, और विधि अगर नहीं होती, कानून का शासन नहीं होता, तो हमें इतनी आजादी नहीं होती। तो विधि का शासन हमने इंग्लैंड से लिया है। और उसके बाद में एक व्यवस्था आती है जिसका नाम है संसदीय व्यवस्था। संसदीय व्यवस्था का मतलब है, व्यवस्था का मतलब हो गया सरकार, और संसदीय का मतलब हो गया संसद या पार्लियामेंट। सरकार जो है वो संसद के अंदर से बनेगी। हमारे जितने भी मंत्री होते हैं वो सांसद ही तो होते हैं, इसी को हम कहते हैं संसदीय व्यवस्था। मंत्री कार्यपालिका है और वो संसद का मेंबर है, और पहले उसको मेंबर बनना पड़ेगा, फिर वो मंत्री बनेगा। अगर मंत्री बनते समय वो मेंबर नहीं है तो छह महीने के अंदर अंदर बन जाए, नहीं तो पद छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि भारत में संसदीय व्यवस्था है। जनता का प्रिय व्यक्ति ही यहाँ पर मंत्री बन सकता है और जनता का प्रिय व्यक्ति संसद का सदस्य होता है। ब्रिटेन से लिया है राष्ट्रपति का नाम मात्र पद, या हम कह सकते हैं राष्ट्रपति की नाम मात्र शक्ति। ब्रिटेन में यह शक्ति राजा के पास होती है। ब्रिटेन का राजा और भारत का राष्ट्रपति बराबर है। जापान में भी ऐसा ही है। जापान में भी नाम मात्र शक्ति राजा के पास है, ब्रिटेन में भी राजा के पास है। और इन देशों में संसदीय व्यवस्था अपनाई गई है लोकतंत्र की। उसके बाद में ब्रिटेन से हमने लिया है प्रत्यक्ष निर्वाचन। अच्छा, निर्वाचन में आपने सुना होगा दो प्रकार के निर्वाचन होते हैं, एक प्रत्यक्ष और दूसरे अप्रत्यक्ष। अप्रत्यक्ष निर्वाचन का मतलब होता है कि जिसमें जनता के किसी प्रतिनिधि ने वोट दिया है, और प्रत्यक्ष निर्वाचन का मतलब हो गया जनता ने सीधा वोट दिया है। जैसे हमने एक विधायक को वोट दिया और उस विधायक ने राष्ट्रपति को वोट दिया, तो राष्ट्रपति का चुनाव क्या कहलाएगा? अप्रत्यक्ष कहलाएगा। लेकिन विधायक को हमने वोट दिया वो प्रत्यक्ष कहलाएगा। तो प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली हमने ब्रिटेन से ली है। उसके बाद में मंत्री परिषद का सामूहिक उत्तरदायित्व, collective responsibility of council of minister before Lok Sabha, सामूहिक उत्तरदायित्व। सामूहिक उत्तरदायित्व का मतलब होता है कि यहाँ पर आपकी जवाबदेहिता। लोकसभा में मंत्रियों से पूछे गए सवालों का जवाब टाइम पर देना कंपलसरी है, और नहीं दिया तो लोकसभा आपको हटा सकती है। भारत की लोकसभा के पास इतनी बड़ी पावर है कि एक अविश्वास प्रस्ताव किसी एक मंत्री के खिलाफ भी पारित हो जाए ना, तो पूरी की पूरी सरकार ही जाती है, प्रधानमंत्री सहित राष्ट्रपति सबको बोलता है पीछे मुड़ घरे जा, इतना टाइम लगता है। यह है पार्लियामेंट्री सिस्टम की पावर, जिसमें जनता के प्रतिनिधियों के हाथ में पावर होती है, वो कभी भी इनको घर भेज सकते हैं, और वो पावर लोकसभा के प्रति है, और यहाँ पर लोकसभा के प्रति ही इसको उत्तरदायी बनाया गया है।
चलिए उसके बाद में हम अगले देश की बात करते हैं और अगला देश होगा हमारा आयरलैंड। नाम तो सुना ही होगा आपने, आ, कई बार सुना है। तो देखते हैं आयरलैंड से हमने क्या लिया है। आयरलैंड के बारे में जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन रिपीट हुआ है वो है नीति निदेशक तत्व। नीति निदेशक तत्वों का क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि ये हमने कौन से देश से लिया है, तो आयरलैंड से लिया है। आयरलैंड से हमने राष्ट्रपति की चुनाव प्रणाली ली है, राष्ट्रपति का निर्वाचन जिसको हम कहते हैं एकल संक्रमणीय आनुपातिक प्रतिनिधित्व की वोट प्रणाली, जिसमें आम जनता भाग नहीं लेती है, जनता के चुने हुए लोग भाग लेते हैं। राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रणाली नीति निदेशक तत्व और राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य। राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं? मनोनीत। मनोनीत को चुनाव लड़ने की जरूरत नहीं है, बिना चुनाव लड़े ये सदस्य सांसद बन जाता है। आपने सुना होगा देश के बड़े बड़े प्रतिष्ठित कलाकार, <clears throat> वैज्ञानिक, साहित्यकार, समाज सेवा करने वाले अच्छे लोगों को राज्यसभा में मनोनीत किया जाता है। हैं? इनको कौन? बारह सदस्य, वेरी गुड, बारह सदस्य होती है टोटल। <clears throat> और ये चार क्षेत्रों से होते हैं, कला, विज्ञान, साहित्य, समाज सेवा। और यहां ये निर्वाचन मनोनीत करने की प्रक्रिया आयरलैंड से ली हुई है। उसके बाद में हम बात करते हैं अगली विशेषता की, और वो है देश कनाडा। कनाडा से हमने सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज ली है वो है राज्यपाल का पद, या हम कह सकते हैं राज्यपाल की नियुक्ति प्रक्रिया। राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र। पहले राज्यपाल कौन थे? अच्छा, राज्यपाल नियुक्त होता है या निर्वाचित होता है? जब नियुक्ति लिखा है तो नियुक्ति होगा। <clears throat> देखो, राज्यपाल की नियुक्ति करता है भारत का राष्ट्रपति, और ये किसी बाहरी राज्य का होता है, अपने राज्य का नहीं है। अभी राजस्थान के राज्यपाल है कलराज मिश्र, और यूपी के बलिया से आते हैं। और अभी गुलाबचंद कटारिया को राज्यपाल बनाया है असम का, जो राजस्थान के हैं गुलाबचंद कटारिया। तो राज्यपाल से संदर्भ में यहां पर एक परंपरा है कि उस राज्य का नहीं होना चाहिए, बाहरी राज्य का होना चाहिए। मुख्यमंत्री उसी राज्य का होगा जिसका वो मुख्यमंत्री है। राज्यपाल दिल्ली से आता है और बाहरी राज्य का होता है, ताकि वो निष्पक्ष रूप से काम कर पाए। कनाडा से हमने लिया है राज्य सूची के विषय।
राज्य सूची के विषय। आपको पता होगा कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में पावर बांटी हुई है कि अपने अपने क्षेत्रों में काम करेंगे, कोई एक दूसरे में हस्तक्षेप नहीं कर सकता। तो पावर बांटी है तीन लिस्ट में, तीन सूचियों में, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। ये जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन में जो राज्य सूची को जो विषय दिए हैं छोटे छोटे, ये कनाडा के संविधान से पढ़कर हमने दिए हैं। हाँ, राज्यों को यही होने चाहिए छोटे छोटे काम, पंचायतों का विकास करना, कल्याणकारी योजनाओं को लागू करना, राज्य के अंदर कानूनी व्यवस्था को बनाए रखना, ये छोटे छोटे विषय हमने राज्य सूची में डाले हैं और इन पर राज्य सरकार ही कानून बनाती है। ये कनाडा से प्रेरित है। एक विषय आता है जिसको हम कहते हैं अवशिष्ट विषय। अवशिष्ट का मतलब होता है बचा हुआ। अगर कोई विषय तीनों सूचियों में नहीं है, राज्य सूची में नहीं है, समवर्ती में नहीं है, संघ सूची में नहीं है, उस विषय को क्या कहेंगे? अवशिष्ट विषय। जैसे साइबर से संबंधित, कंप्यूटर प्रणाली से संबंधित कोई कानून बनाए तो केंद्र सरकार ही बना सकती है। अवशिष्ट विषय हमेशा केंद्र के पास रहता है, चाहे उस राज्य का ही हो। अच्छा, जब ये संविधान बना था, जब ये विषय बनते थे, उस समय किसी ने सोचा था कि मोबाइल आएगा, इंटरनेट आएगा, इतना बड़ा जो सूचना तंत्र विकसित होगा देश और दुनिया में, और लोग जो है हैक करेंगे, अकाउंट से पैसे निकाल लेंगे। पहले पता नहीं था, लेकिन अब हो गया तो एक नया विषय बन गया, इसको हम कहते हैं अवशिष्ट विषय। तो ये कहता है कि कोई नया विषय जन्म ले ले तो वो विषय हमेशा केंद्र सरकार के पास रहेगा, तो उस पर कानून संसद ही बना सकती है। अभी देखो, साइबर से संबंधित जो कानून है हमारे देश में, वो संसद बनाती है, पार्लियामेंट। तो कनाडा के बाद में अब हम बात करते हैं अगले देश की, और अगला देश होगा आपका जिसका नाम है जर्मनी। तो जर्मनी से हमने जो चीज ली है वो है आपातकालीन प्रावधान। आपातकालीन प्रावधान एक जर्मनी से हमने लिया है कि जब राष्ट्रीय आपातकाल देश में लगे, राष्ट्रीय आपातकाल, इस दौरान मूल अधिकार निलंबित हो जाते हैं। तो मूल अधिकारों का निलंबन, ये भी हमने जर्मनी से लिया है। लेकिन दो मूल अधिकार निलंबित नहीं होते हैं, वो है एक अनुच्छेद 21, 20 व 21 को छोड़कर। ये बड़े संवेदनशील अधिकार है दो, जो निलंबित नहीं होते हैं। बाकी मूल अधिकार निलंबित हो जाते हैं। जीने की स्वतंत्रता जो है वो 21 में है और 20 में लिखा है कि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है तो उसको पक्ष रखने का अवसर मिलेगा। ऐसा नहीं रोलेट एक्ट की तरह सीधा पकड़ाओ जेल के अंदर। सुनवाई का अधिकार कभी खत्म नहीं हो सकता और जीवन का अधिकार कभी निलंबित नहीं हो सकता। तो इनको छोड़कर बाकी निलंबित कर देते। राष्ट्रीय आपातकाल में संविधान में एक अनुच्छेद आता है तीन सौ बावन। तीन सौ बावन कहता है कि अगर देश के ऊपर किसी ने आक्रमण कर दिया हो या देश के अंदर जनता ने हथियार उठा लिए हो सिस्टम के खिलाफ, तो राष्ट्रीय आपातकाल लगाओ और देश को बचाओ। उसे हम राष्ट्रीय आपातकाल या नेशनल इमरजेंसी बोलते हैं। आपको पता होना चाहिए कि भारत में अब तक तीन बार इमरजेंसी लग चुकी है, जिसमें दो बार युद्धों के कारण, आक्रमण के कारण लगी है और एक बार लगी है आंतरिक अशांति के कारण। तो ये इसलिए लगाया जाता है ताकि देश को बचाया जा सके। इस प्रकार की नकारात्मक ताकतों से देश को बचाना बहुत जरूरी है, नहीं तो देश खत्म तो हम भी खत्म। तो जर्मनी से हमने ये बातें ली है। उसके बाद में हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की, कि ऑस्ट्रेलिया से हमने कौन सी चीज ली है। ऑस्ट्रेलिया से हमने लिया है समवर्ती सूची। ऑस्ट्रेलिया से हमने लिया है प्रस्तावना की भाषा शैली। प्रस्तावना में भाषा शैली का मतलब है कि लिखने का स्टाइल, ये हमने लिया है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। ऑस्ट्रेलिया से हमने लिया है व्यापार वाणिज्य से संबंधित प्रावधान। व्यापार वाणिज्य समवर्ती सूची तो आप जान ही गए, केंद्र और राज्यों की जो शक्तियां बांटी है उसमें संघ सूची में केंद्र सरकार की पावर है, राज्य सूची में राज्य सरकार की है, तो समवर्ती में किसकी है? दोनों की। दोनों मिलकर जो है अपनी पावर का इस्तेमाल करेंगे। यानी कि समवर्ती सूची में राज्य सरकार भी कानून बना सकती है और संसद भी बना सकती है। ये समवर्ती सूची का कॉन्सेप्ट हमने यहां से लिया है ऑस्ट्रेलिया से।
प्रस्तावना की जो भाषा शैली है, लिखने का जो स्टाइल है, छोटा करके जो शब्दों को इस प्रकार से लिखना, ये हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। लेकिन पूरी प्रस्तावना कहां से प्रेरित है? यूएसए। और प्रस्तावना तो आपको पता ही है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा इसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और इस राष्ट्र की एकता व अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर आज अपनी इस संविधान सभा में तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास मिति मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। ये संविधान की क्या है? प्रस्तावना। ये पूरा संविधान है, ये मान लो स्कूल की किताबों के पीछे छपा हुआ देखा होगा भारत का संविधान, और नीचे प्रस्तावना लिखी होती है। पहले पेज होता है, कईयों में लास्ट में होता है, कईयों में पहले हो सकता है। <clears throat> तो एक तो मूल कर्तव्य छपे होते हैं नागरिकों के 11 कर्तव्य, और एक ये प्रस्तावना छपी हुई होती है। वहां आपने कभी गौर नहीं किया होगा, लेकिन आज ये आपके सिलेबस में है, हर बार प्रस्तावना से एक क्वेश्चन आता है। तो ये प्रस्तावना की जो भाषा शैली है ये हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली है। उसके बाद में हम बात करते हैं, ये, ये छोटा कैसे हो गया सुमित? अगला देश है रूस, और रूस से हमने लिए हैं मूल कर्तव्य। एक तो मूल कर्तव्य हमने रूस से लिए हैं, दूसरी बात हमने रूस से लिए है आर्थिक न्याय। हमारी प्रस्तावना में एक न्याय है जिसका नाम है आर्थिक न्याय। प्रस्तावना में वैसे तीन प्रकार के न्याय हैं, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। तो आर्थिक न्याय रूस के संविधान से प्रेरित है और मूल कर्तव्य भी। कर्तव्य नागरिकों के देश के प्रति दायित्व है कि कुछ चीजों का आप पालन करें, और अधिकार देश का नागरिकों के प्रति दायित्व है कि नागरिकों को ये सुविधाएं उपलब्ध करवाएं।
हम अधिकारों का एंजॉय करते हैं, उसके बदले अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं। इसलिए कहते हैं कि अधिकार और कर्तव्य एक दूसरे के पूरक है। अधिकार है तो कर्तव्य, और कर्तव्य नहीं तो अधिकार नहीं, अधिकार नहीं तो कर्तव्य नहीं। तो ये सारी चीजें संविधान में आगे आप पढ़ोगे। <clears throat> उसके बाद में आगे हम बढ़ते हैं, अगले देश का नाम है फ्रांस। और फ्रांस के संविधान से हमने जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ली है उसका नाम है गणराज्य। गणराज्य, रिपब्लिक स्टेट। देखो, गण का मतलब क्या होता है? देश। गण का मतलब जनता और राज्य का मतलब देश। यानी कि ऐसा देश जिसका मुखिया गण के द्वारा निर्वाचित हो, उस देश को हम कहते हैं गणराज्य। देखो, एक होता है लोकतंत्र, एक होता है गणतंत्र, दोनों अलग अलग है, ध्यान रखना, सेम नहीं हो सकता। लोकतंत्र में सरकार के मुखिया की बात करते हैं कि सरकार का मुखिया जनता के बीच में से चुनाव जीत कर आएगा, और गणराज्य में हम देश की मुखिया की बात करते हैं, ये वंशानुगत नहीं होगा। जिस देश का सर्वोच्च पद वंश के आधार पर न होकर अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित है, उस देश को हम क्या कहते हैं? सिंपल है, गणराज्य। उसके बाद में हम बात करेंगे अगले देश की, और टोटल 10 देश है, तो कितने हो गए हैं? तो देश का नाम नहीं आया है दक्षिण अफ्रीका का। दक्षिण अफ्रीका से हमने जो लिया है वो सबसे महत्वपूर्ण चीज तो ये है संविधान संशोधन। संविधान में संशोधन किया जाता है। आपको पता होगा कि अनुच्छेद 368 संसद को यह पावर देता है कि आप संविधान में संशोधन कर सकते हैं कुछ भी। दक्षिण अफ्रीका से हमने लिया है राज्यसभा के चुनाव। राज्यसभा के चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होते हैं और इस चुनाव में भाग लेते हैं हमारे राज्यों के विधायक, जिनको हम कहते हैं एमएलए, वो भाग लेते हैं। तो दक्षिण अफ्रीका से हमने दो चीजें ली है। अब इन देशों को हम काउंट करते हैं, टोटल 10 होना चाहिए। 10 अगर होना चाहिए तो आप यहां से स्टार्ट करेंगे। ये कितने हो गए? तीन, चार और चार और चार ये हो गए आठ और ये नौ, है ना? नौ हो गए, एक देश कम है, नौ। तो एक देश अपना बच गया जिसका नाम है जापान। जापान। तो जापान से हमने संविधान के अनुच्छेद प्रणाली ली है। संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? तीन सौ पिचानवे, गुड। और ये अनुच्छेदों में बातें लिखना, ये तरीका हमने जापान से लिया है। और जापान से एक विधि से संबंधित प्रावधान लिया है जिसको हम कहते हैं विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से लिए। देखो, रूल स्टेब्लिश्ड बाय लॉ और एक होता है रूल ऑफ लॉ। हमने ब्रिटेन से लिया है, वो कहां गए ब्रिटेन? विधि का शासन है ना। देखो यहां पर लिखा हुआ है विधि का शासन, और जापान से हमने लिया है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। अब इन दोनों में अंतर क्या है ये समझो आप। विधि का शासन का मतलब हो गया कि शासन कानून से चलेगा। कोई भी व्यक्ति आ जाए पहले कानून देखे, उनके अनुसार सरकार को चलाए, ये विधि का शासन है। स्थापित प्रक्रिया का मतलब होता है जो स्टेब्लिश कर दिया आपने, जो बातें लिख कर उसमें प्रावधान कर दिए, वही लोहे की लकीर मानी जाएगी। यानी कि जो बात विधि में लिख दी उसी को सच माना जाएगा। व्यक्ति क्या बोल रहा है उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है विधि, उसको हम कहते हैं विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। एक हमारी न्यायपालिका कभी-कभार अमेरिका की विधि को भी फॉलो करती है, जिसको कहते हैं विधि की सम्यक प्रक्रिया। सम्यक जो शब्द है ना, उसका मतलब होता है उचित, और वो कहता है कि कभी-कभी विधि से ज्यादा उस घटना में निहित भावना होती है, तो भावना को भी समझना जरूरी है। कभी-कभी विधि भी गलत हो सकती है, इसका मतलब ये ये विधि की सम्यक प्रक्रिया कहलाती है। देखो, मान लो कि एक आदमी है जिसने किसी का मर्डर कर दिया, तो विधि क्या कहती है, इसको आजीवन कारावास होगा, ऐसा उस विधि में लिखा है। अब सम्यक प्रक्रिया कह रही है कि आपने तो कह दिया आजीवन कारावास होगा क्योंकि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को फॉलो कर रहे हैं आप, लेकिन उसने किस हालात में हत्या की उसकी, आप ये नहीं देखोगे।
अच्छा, आपने देखा होगा कई बार <clears throat> नींद में चलने की लोगों की बीमारी होती है। नींद में कुछ लोग काम कर लेते हैं और नींद में चल के मान लो कि किसी ने किसी का नुकसान कर दिया तो नींद में उठकर, ऐसा हुआ है, कई बार हुआ है। और नींद में किसी का गला दबा दिया तो, तो फिर तो आप जेल ही भेजोगे उसको। वहाँ सम्यक प्रक्रिया काम आती है कि विधि से ज्यादा महत्वपूर्ण उसमें निहित भावना है कि किस कंडीशन में यह घटना हुई। एक अपने दोस्त है या बज्जू में रहते हैं, उनको वो एक बार मिले थे, उनको कमर में बड़ा सा एक पाटा बांधा हुआ। मैंने कहा क्या हो गया? <clears throat> बोला पूछो मत, बताने लायक भी बात नहीं है, मैं बताऊँ तो आप भरोसा नहीं करोगे। मैंने कहा हुआ क्या, बताओ तो सही। मैंने सोचा कोई एक्सीडेंट हो गया, मतलब कमर में इतनी गंभीर चोट। तो मैंने कहा क्या हुआ, कोई डिस्क प्रॉब्लम? तो उन्होंने कहा कि मैं छत से गिर गया, डागड़ों नीचे। मैंने कहा ऐसे कैसे? नींद में। मैंने कहा नींद में चलने की बीमारी? नहीं, आज तक पहले कभी कभी नहीं हुआ, जीवन में पहली बार। तो मैंने कहा थोड़ा बताओ डिटेल में कैसे हुआ। तो उन्होंने कहा कि मैं घर में छत के ऊपर अपना कमरा बना हुआ है, मेरा अपना पर्सनल रूम वही है, मैं उसी में सोता हूँ हमेशा। सर्दियों का टाइम था, रात को सो रहा था और करीब दो बजे मैं उठा, नींद में नींद में उठ गया और <clears throat> दरवाजा खोला, बाहर निकला और पीछे छत से छलांग लगा दी नीचे। भाई साहब ने नीचे छलांग लगा दी और अभी नींद नहीं खुली है, अभी नींद में ही है, गिर गए फिर भी। और पीछे बता रहे हैं कि नीचे कुछ पत्थर वगैरह, ईंटें वगैरह पड़ी थी, उनके ऊपर जाकर धड़ाम से गिरा हूँ। मिट्टी भी थी लेकिन पत्थर लगे मेरी कमर में, और फिर वहाँ से खड़ा हो गया। अभी भी नींद खुली नहीं है। फिर खड़ा हुआ और बाहर जो मेन गेट है, मेन गेट के बाहर एक कमरा होता है, तो बोला एक कमरा हमारा बाहर है, जो कोई मेहमान वगैरह आते हैं तो उनके लिए वहाँ बेड लगा है। तो वहाँ उसका गेट खोलकर मैं वहाँ जाकर सो गया, वापस सो गया। अभी तक नींद नहीं खुली भाई साहब की। देखो कितना खतरनाक होता है नींद में चलना। तो उसके दो घंटे के बाद में मेरी आँख खुली, कमर में दर्द हो रहा था और मैं अचानक जागा कि क्या हो गया, तो देखा कि कमर में खून आया हुआ है और मैं घबरा गया, ये क्या हुआ। और फटाफट घर वालों को <clears throat> दरवाजा बजाया, खड़ा किया। तो उन्होंने कहा कि मेरे क्या हो गया। घर वालों ने बोला पहले तू ये बता नीचे कैसे आया, ऊपर सो रहा था, यहाँ आया कैसे, क्योंकि अंदर वाला तो दरवाजा ही बंद पड़ा है। मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा था।
फटाफट हॉस्पिटल लेके गए और बाद में पाँव के निशान देखे कि वो कहाँ से आया है। तो पाँव के निशान पीछे से आते हुए का है और पीछे जो है बड़ा सा गड्ढा बना हुआ जहाँ से वो कूदा है। तो <clears throat> डॉक्टर ने बोला कि छह महीने तक एकदम लकड़ी के फट्टे के ऊपर सीधा सोना है, तब आप जीवन में चल पाओगे, नहीं तो कभी आप चल भी नहीं पाओगे। तो उसने कहा कि मैं छह महीने के बाद अभी उठ के थोड़ा थोड़ा चलने लगा हूँ। तो अब देखो, ये जो घटना है, इस व्यक्ति ने खुद का ही नुकसान किया है, लेकिन ये नींद में किसी के दूसरा की नुकसान कर सकता था। मान लो कि नींद में उठकर किसी का गला दबा दिया तो नींद में हो तो तो ये क्या कहता, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया कहती है आपको सजा मिलेगी। अगर किसी को मर्डर किया है तो आजीवन कारावास है व्यवस्था, लेकिन वो तो भाई साहब नींद में किया है। तो यहाँ पर काम आएगी विधि की सम्यक प्रक्रिया। उससे कहते हैं विधि की सम्यक प्रक्रिया, यानी कि काम जो किया है कौन सी कंडीशन में किया है, उचित या अनुचित। तो सम्यक प्रक्रिया का मतलब होता है विधि से ज़्यादा महत्वपूर्ण उसमें निहित भावना होती है। तो ये विधि के संबंध में दो तीन क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट, तो ये हो गए। अभी आप इनको लिखना स्टार्ट करेंगे। आप नोटबुक में हेडिंग डालें।